अगर आप फास्ट में खिचड़ी खाकर, आलू खाकर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी आपके लिए। Hi everyone, welcome back to my channel Pink N Crunchy. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साबूदाना और sama ke chawal ka chilla, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। परफेक्ट रेसिपी है, एकदम परफेक्ट रेशियो के साथ एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाएगा। फास्ट में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी न्यू न्यू वीडियोस आने पर आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो ये फ्राइड आलू की रेसिपी भी है जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, चीले के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। ना ही साबूदाने को भिगोना, ना ही समा के चावल को भिगोना, फटाफट से क्विक बनकर तैयार हो जाती है। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कप sama ke chawal ले लिए, इसको कपड़े से साफ कर लिया था। ग्राइंडिंग जार में डालते हैं इसको और यहाँ पर हम लेंगे हाफ कप साबूदाना। इससे बहुत ही अच्छा सॉफ्टनेस आएगा और sama ke chawal से बहुत ही अच्छा क्रिस्पीनेस आएगा। अच्छे से इसको पीस लिया है, बिल्कुल बारीक पीसना है। यहाँ पर हम आठ से दस काली मिर्ची डाल सकते हैं, आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच जीरा और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हम दही डालेंगे। तो यहाँ पर हमने हाफ कप फ्रेश दही लिया है, खट्टा नहीं है, और हाफ कप पानी का यूज़ करेंगे। इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं और देखिए इस तरीके से एकदम स्मूथ बैटर बनकर रेडी है। देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी है। अब इसमें हम हाफ कप पानी का यूज़ और करेंगे। तो चलिए बैटर को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट पिसना चाहिए अच्छे से। तो देखिए इस तरीके से हमने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है। तो टोटल यहाँ पर हम वन कप पानी का यूज़ करेंगे। इस तरीके से जो ग्राइंड कर लिया इसको अच्छे से, थोड़ा सा इसको अच्छे से जब ग्राइंड करेंगे ना तो ये थोड़ा सा अच्छे से फ्लफी हो जाएगा। इस तरीके से कंसिस्टेंसी इसकी रहनी चाहिए। ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बर्तन में इस तरीके से। और अब बिल्कुल जरा सा पानी डालेंगे, तो यानी कि आपको टोटल एक कप पानी का यूज़ करना है। थोड़ा थोड़ा कर कर डाल दीजिएगा उसको और इस तरीके से। तो अब ग्राइंडिंग जार में जो ये थोड़ा सा बैटर लगा हुआ है इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। इसको अच्छे से घुमाकर इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके की रहनी चाहिए। बिल्कुल परफेक्ट चीला बनकर तैयार होगा, फैलने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं इस तरीके की कंसिस्टेंसी। तो अब ढककर दो घंटे के लिए रख देते हैं खमीर उठने के लिए। तब तक आलू फ्राई कर लेते हैं। हाफ के जी आलू को बॉईल कर लिया है। इनको छील कर क्यूब्स में कट कर लेंगे इस तरीके से। तो जो छोटा आलू है उसमें से चार पीस, बड़े आलू में से छः पीस कर लिए हैं। आलू कट कर लिए हैं।
चलिए बहुत ही टेस्टी चटपटे आलू बनाकर तैयार करते हैं। गैस ऑन कर लिए है हमने, यहाँ पर घी ले लिया है वन टेबल स्पून, इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा को क्रैकल होने देते हैं। जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाए यहाँ पर हम चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्ची डाल देते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप तीखा कम खाते हैं तो मिर्चियों को कम कर सकते हैं। नमक डाल देंगे, सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको पसंद हो। अच्छे से मिक्स करते हैं, मिर्चियों को हल्का सा भुनने देते हैं। जैसे ही मिर्ची भुन जाएगी फ्लेम को लो कर देंगे। अब यहाँ पर हम आलूओं को डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मूंगफली के आलू बनाएंगे, आप एक बार ट्राई कीजिएगा। मूंगफली दाना डालकर सींग दाना बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आलूओं को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। जो घी है उसमें आलूओं को अच्छे से कोट कर देते हैं। फिर इसको ना friends low to medium flame पर इसको एक मिनट के लिए एक साइड से अच्छे से छोड़ देते हैं, बिल्कुल नहीं चलाएंगे। एक मिनट के बाद आप देखेंगे लो फ्लेम पर ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, क्रिस्पी हो जाएंगे। इस तरीके से करने से ना आलू चारों तरफ से क्रिस्पी हो जाएंगे, बहुत टेस्टी। अब यहाँ पर हम एक चौथाई कप भुना हुआ मूंगफली दाना यानी कि सींग दाना डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आलूओं में। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसको डालने के बाद बस आप थर्टी सेकंड्स के लिए इन्हें चलाइए, हरा धनिया डाल दीजिए और ये आपके बहुत ही टेस्टी व्रत वाले आलू बनकर तैयार हैं, जो कि चीले के साथ बहुत टेस्टी लगेंगे। चलिए दो घंटे हो चुके हैं, बैटर अच्छे से खमीर उठ चुका है, अच्छे से फूल चुका है, चीला बनाने के लिए एकदम रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया फूला है, एकदम परफेक्टली। तो कंसिस्टेंसी वही की वही है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा सेंधा नमक डालते हैं। अगर आप नमक नहीं खाते तो आप इन्हें फीके भी बनाकर इस तरीके से खा सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर नमक डाला है हल्का सा, और क्योंकि जीरा आलू है इसके साथ तो उसमें ऑलरेडी नमक है। तो अब चलिए पैन रख दिया है, गैस ऑन कर दी है। पैन को अच्छे से गर्म करने के बाद ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पर हम ऑयल से ग्रीस कर रहे हैं, आप चाहें घी से भी ग्रीस कर सकते हैं। ग्रीस करने के बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे। जैसे ही पैन गर्म हो जाए एक चमचा बैटर लेंगे, इसको इस तरीके से डाल देंगे, हल्के हाथों से गोल गोल फैला देंगे। बस इतना ही करना है। आप देखेंगे थर्टी सेकेंड्स के अंदर ये दूसरी साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, अच्छे से सिक जाएगा। लेकिन फ्लेम को यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे। जैसे ही देखिए ये जैसे ही सिक जाएगा तो ये ऊपर से कलर चेंज कर देगा। और अब इसको पलट देते हैं। आप चाहें तो पलटने से पहले ऑयल लगा सकते हैं, तो जितना ऑयल आप लगाकर चीले को सेक सकते हैं। तो दोनों साइड से इसको अच्छे से दबा दबा कर सेक लेते हैं।
देखिए अच्छे से इसको दबाकर सेक लेते हैं और बहुत ही अच्छा क्रिस्पी चीला एकदम सिक कर तैयार है। खाने में एकदम क्रिस्पी लगेगा और सॉफ्ट भी होगा। तो दोनों साइड से अच्छे से सिक गया। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए परफेक्टली सिक चुका है और इसको फोल्ड करते हैं और इसको अच्छे से निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये ना बहुत ही टेस्टी लगता है और देखिए हमने यहाँ पर व्रत वाले आलू भी रख लिए हैं और चटनी है मूंगफली की और हरे धनिए की चटनी। मैं एक और बना कर दिखाती हूँ कि ये कितना सिंपल है। हल्का सा ऑयल से पैन को ग्रीस कर लें, फिर एक चमचा भर के बैटर को डाल दें इस तरीके से। डालते में ही बहुत सारा अच्छे से चीला फैल जाता है और फिर इसको हल्का हल्का सा आप इसे फैला सकते हैं इस तरीके से। तो जहाँ पर भी थोड़ी बहुत जगह रह जाए उसको आप फिल कर दें बैटर से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब देखिए इस पे हल्का सा ऊपर से भी ग्रीस कर देते हैं तो दोनों तरीके से आप चीले को बनाकर तैयार कर सकते हैं। जैसे ही एक साइड से सिक जाए इसको पलट देंगे। तो देखिए कितना परफेक्ट कलर आया है। सच में फ्रेंड्स ये व्रत में अगर आपने खा लिए ना तो फिर आप कुछ और नहीं खाएंगे, इतना टेस्टी होता है। फ्रेंड्स मेरे चैनल पर ना व्रत की बहुत सारी रेसिपीज़ हैं, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये चीला भी अच्छे से सिक चुका है। फास्ट में बहुत ही टेस्टी समा के चावल और साबूदाने का चीला बनकर तैयार है। सर्व कर लेते हैं और नवरात्रि में आप इस तरीके का चीला बनाकर खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगेगा, घर में सभी को पसंद आएगा, बहुत ही यमी बना है। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय। बनाएं घर में सभी को खिलाएं, एंजॉय।